खम्मा गणे मित्रों we are MSB technical और आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आपका बजट है पच्चीस हज़ार रुपये तो भाई पच्चीस हज़ार के अंदर आने वाले तीन best phone, gaming phone, allrounder phone, best camera phone आपको सजेस्ट करने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। सबसे पहले फोन की अगर मैं बात करूं तो वो आता है नथिंग की तरफ से, nothing phone 2। ये काफी कमाल का फोन है, आपको ग्लिफ राइटिंग भी देखने को मिल जाती है और यहाँ पे आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज की सुपर एमोलेड मिलती है, जो कि भाई काफी अच्छी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। पचास प्लस पचास मेगापिक्सल के डुअल ओ I S cameras देखने को मिलते हैं, जिसके फोटोज भाई बहुत कमाल के आते हैं और वीडियोस भी काफी सही आ जाती है। और उसी के साथ में पाँच हज़ार एम एच की बैटरी, पैंतालीस वोल्ट की फास्ट चार्जिंग, Gaming के लिए काफ़ी अच्छा डायमेंसिटी 7200 प्रो का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। और ये ऑलराउंडर फोन है जो कि आप डेफिनेटली बाय कर सकते हो। अगर आपको थोड़ा सा हटके, थोड़ा सा यूनिक प्रोसेसर वाला फोन चाहिए, थोड़ा सा अलग ओएस वाला फोन चाहिए, तो आप नथिंग वाले फोन की ओर जा सकते हो। नेक्स्ट अगर मैं फोन की बात करूँ तो वो आता है best camera phone यहाँ पे वन प्लस की तरफ से oneplus nord 3। ये एक चौंतीस हज़ार, तैंतीस हज़ार, चौंतीस हज़ार का फोन था जो आपको कम होकर यहाँ पे डिस्काउंट के बाद मिल रहा है उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का। अगर आपके पास में क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड कुछ भी नहीं है ना, तो भी आप इस फोन को बाय कर सकते हो सीधा उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे में। यहाँ पे आपको अलर्ट स्लाइडर देखने को मिलता है, वन प्लस के काफी फीचर्स, फ्लेक्सी फीचर्स देखने को मिलते हैं। यहाँ पे 6.7 इंच की वन ट्वेंटी हर्ट्ज की सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, पचास मेगापिक्सल का I am x I eight ninety का सेंसर देखने को मिलता है, Camera सोनी वाला है, तो भाई काफी अच्छी फोटोज आने वाली है। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी, अस्सी वोट की फास्ट चार्जिंग और मीडियाटेक डायमेंसिटी 9000 का अल्ट्रा अच्छा वाला एकदम Gaming वाला प्रोसेसर देखने को मिलता है, तो भाई काफ़ी सही है ये फोन। एक ऑलराउंडर फोन के साथ में best camera phone है, इसमें आप अच्छी खासी Gaming भी कर सकते हो। तो अगर किसी भी यूजर को ये फोन लेना है तो आप बाय कर सकते हो। और भाई नेक्स्ट फोन आता है अपना एक सिर्फ और सिर्फ स्पेसिफिक Gaming भाइयों के लिए। अगर आप एक Gaming फोन ढूंढ रहे हो तो ये वाला फोन आपके लिए है poco x6 pro। ये आपको पच्चीस हजार रुपये में देखने को मिल जाता है, चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे। यहाँ पे आपको वन पॉइंट फाइव के रेजुलेशन वाली यानी फुल एच डी प्लस प्लस के डिस्प्ले की बहुत सही डिस्प्ले, बहुत अल्ट्रा एच डी डिस्प्ले आपको यहाँ पे इस फोन में देखने को मिलती है। यहाँ पे आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट भी देखने को मिलती है। यहाँ पे सिक्सटी फोर मेगापिक्सल के कैमरास, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी, सिक्सटी सेवन वोल्ट की फास्ट चार्जिंग, डायमेंसिटी 8300 अल्ट्रा का प्रोसेसर जो कि 1.4 मिलियन के एंटूटू स्कोर देता है। मतलब Gaming के लिए तो ये फोन आपके लिए तबाही देखने को मिलता है। ऑल राइट, तो भाई ये तीनों ही फोन थे जो आप डेफिनेटली बाय कर सकते हो। Best camera phone, allrounder phone या फिर best gaming फोन, आपके अकॉर्डिंग आप एक चूज कर सकते हो फोन। और अगर आपका बजट कम है, अगर आप बीस हज़ार के फोन चाहते हो तो यहाँ पे बीस हज़ार वाली वीडियो आपको देखने को मिल जाएगी। ये वाली ये वीडियो आप चेकआउट कर सकते हो जो हमारे चैनल के ऊपर देखने को मिल जाएगी। इतना ही था इस वीडियो में। I hope कि आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। जय हिंद, वंदे मातरम।